कानपुर में जलकल विभाग के महाप्रबंधक के घर सीबीआई ने छापेमारी की है। बताया जा रहा है कि NHAI में कोई घोटाला हुआ था, जिस वक्त जीएम जलकल जो तत्कालीन हैं नीरज गौड़ NHAI में पोस्टेड थे और तभी का ये घोटाला है जिसको लेकर सीबीआई की टीम ने देर रात छापेमारी की। लखनऊ से ये टीम बताई जा रही है छापेमारी करने के लिए आई थी। जलकल महाप्रबंधक और परिवार के सदस्यों सदस्यों से पूछताछ की गई है। टीम ने इस दौरान कई दस्तावेज, ये बताया जा रहा है कि टीम ने इस, इस दौरान कई दस्तावेज अपने कब्जे में लिए हैं और इस पूरी कार्रवाई के बाबत जो अफसर हैं वो चुप्पी साधे हुए हैं। लेकिन जलकल महाप्रबंधक नीरज गौड़ की सीबीआई टीम लखनऊ में तलाश कर रही थी, ऐसा बताया जा रहा है। और सीबीआई टीम जब लखनऊ से यहाँ पहुंची तो उसने पुलिस फोर्स मांगी और पुलिस फोर्स मांगने के बाद इसी बंगले में वो दाखिल हुई। उससे पहले गार्ड रूम में सभी गार्ड्स के मोबाइल जमा करा लिए गए थे। महाप्रबंधक के आवास फोर्स के साथ पहुंची थी टीम और टीम ने घर पहुंचते ही गेट पर पुलिसकर्मियों को रोक दिया था। वहां पर बने गार्ड, यहां पर जो गार्ड रूम है, सभी के मोबाइल फोन जमा करा लिए गए। टीम फोर्स के साथ अंदर दाखिल हुई और घर के मुख्य हॉल में सीबीआई की टीम ने जलकल महाप्रबंधक से पूछताछ शुरू की थी। इस दौरान टीम ने मौके से कई दस्तावेज भी बरामद किए हैं, ऐसा बताया जा रहा है। सीबीआई का छापा क्यों पड़ा, इस बारे में शहर के किसी भी अधिकारी से जब हमने संपर्क किया तो उसने, उन्होंने बोलने से साफ इनकार कर दिया है। लेकिन ये बताया जा रहा है कि NHAI में घोटाला हुआ था और उस वक्त इंजीनियर नीरज गौड़ जो महाप्रबंधक हैं जलकल के, वहां पर पोस्टेड थे। इसी के बाबत सीबीआई की टीम यहां पर पड़ी थी। सीबीआई का छापा पड़ने के बाद शहर में हड़कंप की स्थिति हो गई। हालांकि पुलिस सूत्र ये बताते हैं कि जलकल महाप्रबंधक के राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण में तैनाती के दौरान कोई घोटाला हुआ था और इसी को लेकर सीबीआई की टीम ने जब दिल्ली से निर्देश मिल गए तो उसके बाद छापेमारी की कार्रवाई को यहाँ पर किया है। तो हड़कंप है। देर रात यहाँ पर पहुंची टीम ने दस्तावेज बरामद किए हैं परिवार से और प्रबंधक जल जलकल के जो प्रबंधक हैं, महाप्रबंधक हैं, उनसे बातचीत की है और उसके बाद टीम यहां से जा चुकी है। कानपुर से कैमरामैन पंकज निगम के साथ रतीश त्रिवेदी, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।